हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 25 अगस्त से जो है cbse class 10th और class 12 के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। बहुत से बच्चे लगातार मैसेज कर रहे थे कि सर एसएसटी का सैंपल पेपर बता दीजिए, क्वेश्चन क्या आएगा, कैसे पैटर्न आएगा एग्जाम में, पेपर हार्ड आएगा, इजी आएगा, कौन सा हमें टॉपिक पढ़ना चाहिए, कौन सा नहीं पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में आपकी सारी जो प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है और जो टॉपिक दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, अगर वही टॉपिक आपने क्लियर कर लिया तो 100% आपके एग्जाम में इस पेपर में अच्छे नंबर से आप पास हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यदि वीडियो अच्छी लगे दोस्तों इसे लाइक कर दीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि हमें कौन कौन सा चैप्टर जो पढ़ना है एसएसटी में, कौन कौन सा आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो दोस्तों। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों हम भारत और समकालीन विश्व यानी हिस्ट्री। तो हिस्ट्री में दोस्तों बस आपको दो चैप्टर ही पढ़ने हैं और इन्हीं दो चैप्टर से क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाएँगे। तो सबसे पहला चैप्टर दोस्तों यूरोप में राष्ट्रवाद यानी the rise of nationalism in Europe. दूसरा चैप्टर दोस्तों नेशनलिज्म इन इंडिया यानी भारत में राष्ट्रवाद। इन दो चैप्टर के अलावा हिस्ट्री से कोई भी एक भी चैप्टर और भी नहीं पूछा जा रहा दोस्तों। बस आपको हिस्ट्री दो चैप्टर करने हैं और सभी चैप्टरों का अगर बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर दोस्तों जो है आपका नेशनलिज्म इन इंडिया यानी भारत में राष्ट्रवाद, यहाँ से बहुत सही क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो ये आपको पूरी तरह से क्लियर करना है। जो टॉपिक आपको दिख रहा है दोस्तों द फर्स्ट वर्ल्ड वार, खिलाफत मूवमेंट, ठीक है, नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट, दांडी यात्रा, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा गोल मेज सम्मेलन जो है, सिविल डिसोबे-, सिविल डिसोबीडियंस जो है दोस्तों, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा। तो ये जो टॉपिक आपको दिख रहा है इसको आपको पूरी तरह से क्लियर कर लेना है। चलिए ये दो टॉपिक आपको क्लियर करना है। अब बात करते हैं दोस्तों हम ज्योग्राफी यानी समकालीन भारत भूगोल की। तो भूगोल में हमें कौन-कौन सा चैप्टर पढ़ना है, तो सबसे पहले हमें दोस्तों संसाधन एवं विकास यानी resources and development chapter number 1। और इस चैप्टर 1 में हमें कौन-कौन से टॉपिक क्लियर करना है, देखो टाइप्स ऑफ रिसोर्स यानी संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, development of resource, resource planning in India, land resource, land utilisations, ठीक है। ये जितने टॉपिक आपको दिख रहे हैं इन सभी टॉपिक को आपको क्लियर कर लेना है, इससे बाहर एक भी प्रश्न आपका नहीं आने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो ये टॉपिक आपको क्लियर करना है चैप्टर 1 से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो देखो यहाँ ये 10 टॉपिक चैप्टर 1 के ये टॉपिक आपको क्लियर करना है और यहीं से ही क्वेश्चन आएगा दोस्तों। इसके अलावा बात करें जो इस, इसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, यहाँ से soil erosion and soil conservation, यहाँ से 100% क्वेश्चन आएगा दोस्तों। इसके अलावा सोइल एज ए रिसोर्स, इस यहाँ से क्वेश्चन देखना है, ठीक है।
टाइप्स ऑफ रिसोर्स, ये कुछ टॉपिक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कि फसल कितने प्रकार की होती है, खरीफ और रबी की फसल कौन कौन सी, ये आपको देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट बनेगा। और आने वाले दिनों में दोस्तों कल या परसों में आपको वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दूंगा जो एग्जाम में आपके आएंगे। कुल दोस्तों मैं आप सभी को हंड्रेड क्वेश्चन दूंगा और हंड्रेड में से गारंटी से कह रहा हूँ चालीस के आस पास अगर बत्तीस से तैंतीस क्वेश्चन आपको पूरे पूरे पेपर में मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी भूलिएगा मत। नेक्स्ट है फॉरेस्ट, तो और दूसरा कौन सा चैप्टर आ रहा हमारा ज्योग्राफी में, तो चैप्टर नंबर दोस्तों जो आ रहा है वो आ रहा है फोर्थ, ठीक है। चैप्टर नंबर सेकंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, जो चैप्टर सेकंड है वो नहीं आ रहा है। थर्ड दोस्तों जो है थर्ड से केवल मैप आएगा, ठीक है। बांध, रिवर पे जो बांध प्रोजेक्ट जैसे हीराकुंडा बांध, सलाल बांध है ना, नागार्जुन बांध, ये सारे बांध से दोस्तों बांध से मैप आएगा ही आएगा। तो मैप बांध वाला जरूर कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी वहाँ से प्रश्न आएगा। तो चैप्टर टू नहीं आ रहा है, थर्ड से मैप आ रहा है। इसके अलावा आपको कहाँ से करना है दोस्तों, चैप्टर नंबर फोर, ठीक है, एग्रीकल्चर। तो चैप्टर नंबर फोर एग्रीकल्चर आपका आ रहा है। टाइप ऑफ फार्मिंग क्या क्या होती है, क्रॉपिंग पैटर्न, मेजर क्रॉप्स, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बनता बनता है। Chapter number five minerals and energy resource, यहाँ से भी केवल मैप आएगा, ठीक है। मैप कौन कौन सा आपको बता देता हूँ मैं दोस्तों, जैसे कोयले की खदान भारत में कहाँ कहाँ पर है, ठीक है, स्टील का प्लांट्स कहाँ पर है भारत में, रॉक मिनरल्स कहाँ होते हैं, नॉन मेल्टिक मिनरल्स कहाँ पर, ये सारे चीज़ें जो है दो चैप्टर, चैप्टर नंबर फाइव और चैप्टर नंबर थ्री, यहाँ से दोस्तों मैप आने वाले हैं। तो मैप बिल्कुल आएगा, तो पाँच नंबर का मैप आएगा और इन्हीं दो चैप्टर से आएगा, पूरी हंड्रेड परसेंट क्लियरिटी के साथ आपको देख लेना है। इसके अलावा दोस्तों chapter number six manufacturing industries यानी विनिर्माण उद्योग, विनिर्माण उद्योग ये जितने टॉपिक आपको क्लियर कर लेना है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाला है। नेक्स्ट है आपका दोस्तों राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं यानी life lines of national economy, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेंगे। तो ये दो दोस्तों जो है आपका चैप्टर यानी ज्योग्राफी से ये चैप्टर आने वाले हैं। क्लियर हो गया। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों राजनीतिक शास्त्र यानी पॉलिटिकल साइंस, लोकतांत्रिक राजनीति। यहाँ से कौन कौन से चैप्टर आने वाले हैं? सबसे पहला जो दोस्तों आपको पता होना चाहिए वो है आपका पावर शेयरिंग यानी सत्ता की साझेदारी। सत्ता की साझेदारी दोस्तों बेल्जियम, श्रीलंका और भारत। तो बेल्जियम की जो बेल्जियम की स्थिति है वहाँ से क्वेश्चन बनेगा। श्रीलंका में किस प्रकार का जाति गुट है ना, जैसे सिंगली समुदाय से संबंधित क्वेश्चन आएगा। बेल्जियम से क्वेश्चन तो आना आना है। इसके अलावा सत्ता की साझेदारी क्या है, भारत में किस प्रकार की साझेदारी, वहाँ से क्वेश्चन बनेगा बनेगा, ठीक है। फेडरलिज्म यानी संघवाद, संघवाद बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा बनेगा। तो ये दो चैप्टर हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो पॉलिटिकल साइंस में और कौन से चैप्टर है, तो पॉलिटिकल साइंस में चैप्टर नंबर सिक्स, सिक्स यानी पॉलिटिकल पार्टीज यानी राजनीतिक पार्टियां, यहाँ से क्वेश्चन आने वाला है। इसके अलावा लोकतंत्र के परिणाम यानी आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, ये चैप्टर आने वाला है। तो ये जो जो चैप्टर आपको मैंने बताया और यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों, और ये टॉपिक आपको क्लियर कर लेना है। और यहाँ इसके अलावा कोई भी पेपर में प्रश्न नहीं पूछा जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अब अगर हम बात करें अपनी चौथी पुस्तक अर्थशास्त्र इकोनॉमी की बात करें तो इकोनॉमी में दोस्तों सबसे पहले चैप्टर कौन कौन सा आने वाला है, वो है आपका डेवलपमेंट यानी विकास आएगा। इसके अलावा दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था क्षेत्र यानी sectors of the Indian economy आने वाला है। देन आपको मुद्रा और साख, ठीक है, मनी एंड क्रेडिट आने वाला है दोस्तों, और वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे समझ, लेकिन ये तीन जो चैप्टर है ये यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा बनेगा। तो ये सारे चैप्टर आपको कर लेने हैं। इसके अलावा दोस्तों कोई भी एक्स्ट्रा टॉपिक आपके एग्जाम में नहीं आने वाले हैं। रही बात दोस्तों एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर की कि हार्ड आएगा, पैटर्न कैसा आएगा, तो मैं आपको दोस्तों बता दूं कि एग्ज़ाम कोई सा भी हो हमेशा जो है साठ से सत्तर प्रतिशत, साठ से सत्तर प्रतिशत क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हर कोई सोल्व कर लेता है, ठीक है। तो साठ से सत्तर प्रतिशत क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हर कोई सोल्व कर लेता है। बीस प्रतिशत जो क्वेश्चन होते हैं मीडियम के होते हैं यानी मॉडरेट टाइप मध्यम आकार के होते हैं वो अगर, ठीक है, और दस परसेंट, दस से दो या तीन क्वेश्चन जो होते हैं वो मतलब हॉट टाइप्स के होते हैं या हार्ड होते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो वो अगर आपने एन सी ई आर टी पढ़ी है और ये टॉपिक क्लियर कर लिया है तो आप आराम से सौ में से जो अस्सी का अगर पेपर आएगा आपको तो अस्सी में से सत्तर पिचहत्तर नंबर करने की स्थिति में होंगे यदि आपने ये टॉपिक क्लियर कर लिया है तो। गारंटी के साथ कह रहा हूँ मैं दोस्तों, इस टाइम मोहर में लिख कर ले लो। अगर आपने एक चैप्टर में जो मैंने आपको बताया अगर ये टॉपिक आपने क्लियर कर लिया तो हंड्रेड परसेंट आप अस्सी में से सेवेंटी या सेवेंटी अबव नंबर लेकर आएंगे। इजी पैटर्न, ज़्यादा ना इजी होगा ना ज़्यादा हार्ड होगा, हमेशा जैसा पेपर आता रहा दोस्तों ऐसा ही होगा। आप किसी चीज़ के भी विश्वास मत कीजिए, बस आप अपने टॉपिक पर विश्वास कीजिए, जो मैंने आपको बताया वो पढ़ लीजिए। इससे बाहर जो है आपका क्वेश्चन एक भी नहीं आने वाला है। रही बात दोस्तों पैटर्न की, तो मैंने आपको बता दिया था कि सोलह क्वेश्चन जो आएंगे आपके एमसीक्यू टाइप के होंगे, फिर तीन नंबर वाले होंगे, दो नंबर वाले होंगे, पाँच नंबर वाले होंगे, ऐसे क्वेश्चन आपके आएंगे। तो निश्चिंत हो जाइए, पेपर हार्ड नहीं आएगा, पेपर जैसे हमेशा आता रहा वैसा आएगा और उसी टाइप में आएगा जैसा आपके सैम्पल पेपर में उपलब्ध है, जो दो हज़ार बीस और इक्कीस का सैम्पल पेपर है। तो ये इसी तरह दोस्तों अगर मैं बताऊँ तो class 12 के बच्चे भी इसी तरह ही अपने तैयारी करें। टॉपिक मैं आप सभी के लेकर आ जाऊंगा अभी हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना आपको। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। यदि दोस्तों सही में आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, हमें यूट्यूब पर सपोर्ट कीजिए और हमारे चैनल thepoliticalmaster जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ही मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, आज के लिए बस इतना ही।